नमस्कार दोस्तों, this is sonu ahlawat, लेकर आ चुका हूं आपके लिए jeet ki udaan सीरीज का लेक्चर नंबर 6, जिसमें हम फिलहाल डिटेल से कवर कर रहे हैं हिस्ट्री को। हिस्ट्री के बाद ज्योग्राफी, पॉलिटी और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को भी डिटेल से कवर करने वाले हैं। और आज इस लेक्चर में हम कवर करेंगे हिस्ट्री का most important topic Gupta empire, यानी कि गुप्त साम्राज्य, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिससे रिलेटेड हर एक Competitive Exams में काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो आज आपके सभी डाउट डिटेल से कवर करने वाला हूं gupta empire से लेकर। तो फ्रेंड्स ध्यान से देखिएगा, और हमेशा बोलता हूं जब भी आप कोई लेक्चर देख रहे होते हैं तो एक पेन और एक नोटबुक आपके पास होनी चाहिए। जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स आती हैं, जितने भी नोट करने वाली चीजें आती हैं, उनको प्रॉपर नोट्स करते हुए चले। आपके पास बंडल ऑफ नोट हो जाने चाहिए जब हमारी ये सीरीज खत्म हो, क्योंकि फ्रेंड्स इससे आपकी रिटेंशन पावर बढ़ती है। और फ्रेंड्स जब आप प्रॉपर डिटेल से खुद अपने हाथ से नोट्स बनाते हुए चलोगे ना, तभी आपको लगेगा कि यार हाँ आज कुछ अच्छे से पढ़ा है, आज कुछ समझ के पढ़ा है। तो चलिए यार फटाफट आज का लेक्चर शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको थोड़ा सा रिकैप करा देता हूं कि लास्ट के लेक्चर में हमने क्या-क्या कवर किया था। जिन लोगों ने नहीं देखा उनको पता चल जाएगा, और आप भी आज के लेक्चर से चीजों को थोड़ा अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे, अच्छे से समझ पाओगे। फ्रेंड्स आज से 2-3 लेक्चर पहले मैंने आपको बताया था कि भारत के ऊपर मगध साम्राज्य का उद्गम हो जाता है, जिसकी स्थापना हर्यंक वंश करता है। उसके कुछ टाइम बाद एक और राजवंश आता है नंदा डांस, यानी कि नंदा एम्पायर मगध की गद्दी पर राज करने लग जाता है। ये कुछ सिचुएशन थी 325 बीसी की, जहां पर नंदा डांस का आखिरी राजा धनानंद गद्दी पर बैठा हुआ था, जो कि थोड़ा अय्याश किस्म का था, मैंने आपको बताया था, थोड़ा अड़ियल था। और साथ ही यहां पर अलेक्जेंडर, मैंने आपको बताया था सिकंदर के कुछ सेना नायक होते हैं, ये उनके वश में होता है पूरा राज्य। तो ये फिलहाल सिचुएशन थी, यहां पर छोटे-छोटे राजवंश अपना राज कर रहे थे, तो ये सब कुछ था। उसके बाद एक जोड़ी एंट्री मारती है जो कि होती है चंद्रगुप्त मौर्य की और चाणक्य की। चाणक्य का एक सपना होता है कि यार अखंड भारत का मैं निर्माण कर सकूं, पूरे भारत के ऊपर केवल एक ही राजवंश की स्थापना हो सके, और ये इस सपने को पूरा कर देते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर। ठीक है, अखंड भारत का निर्माण कर देते हैं। जो धनानंद गद्दी पर बैठा होता है उसकी हत्या कर कर उसको, उसे गद्दी से हटाकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना कर देते हैं और एक अखंड भारत का निर्माण कर देते हैं। यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य यहां पर राज कर रहा है और पूरे भारत पर लगभग चंद्रगुप्त मौर्य का ही राज होता है। बस यहां पर साइड में थोड़ा सा अलेक्जेंडर के सेनानायकों का राज होता है, लेकिन उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य सेल-, सेल्यूकस निकेटर को हरा देता है और यह भी उसके अधीन हो जाता है। तो ये मैंने आपको बताया था। उसके बाद क्या होता है, सम्राट अशोक गद्दी पर बैठता है लगभग दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व के आसपास, जो कि काफी सम्राट राजा, प्रतापी राजा माना जाता है। 261 में इसने कलिंग का युद्ध लड़ा था, 1 लाख लोगों से ज्यादा वहां पर मारे गए थे, 1.5 लाख लोगों की वहां पर बंदी बनाया गया था, बहुत ज्यादा खून खराबा हो गया था। ठीक है, अशोक के बाद और भी कुछ राजा आते हैं, उसका बेटा अशोक का कुणाल गद्दी पर बैठता है, और भी कुछ आते हैं, लेकिन उसके बाद मौर्य साम्राज्य का पतन हो जाता है, मौर्य साम्राज्य खत्म हो जाता है, क्योंकि और कुछ साम्राज्य आते हैं, धोखाधड़ी कर कर अपना राजवंश की स्थापना करते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बता दिया था। मौर्य साम्राज्य खत्म होने के बाद फिर से भारत टुकड़ों में टूट जाता है, यानी कि जो एक अखंड भारत का निर्माण हुआ था वो खत्म हो जाता है। फिर छोटे-छोटे राज्य आ जाते हैं और बाहर से आक्रमण होने लग जाते हैं, विदेशी आक्रमण। ईरानों ने आक्रमण कर दिया था, पल्लवों ने आक्रमण कर दिया था, साथ ही शक ने भी आक्रमण कर दिया था और गुजरात के ऊपर अपनी स्थापना कर ली थी। कुषाण बाहर से आ गए थे जो कि चीन का एक यूची कबीला था। और लास्ट में हमने कवर किया था कि कुषाण साम्राज्य की भारत के ऊपर स्थापना हो जाती है और कनिष्क गद्दी पर बैठता है लगभग 78 ईस्वी में, ठीक है, बात आ रही है ईस्वी में, जो कि काफी अच्छा राजा साबित हुआ था। इसने दोबारा से अखंड भारत का निर्माण करने की कोशिश की थी और काफी अच्छा काम भी किया था, यानी कि काफी अच्छा फैलाव कर लिया था इसने अपनी सीमा का, लेकिन पूर्ण भारत के ऊपर यह भी राज नहीं कर पाया था, ठीक है। तो ये हमने कवर कर लिया था। अब बात आती है, यानी कि यहां तक जो आपने देखा, यहां तक भारत अलग-अलग टुकड़ों में टूटा हुआ है, यानी कि दक्षिण में कोई और राज कर रहा है, गुजरात में कोई और राज कर रहा है, वेस्ट बंगाल में कोई और, उत्तर भारत में कोई और, पश्चिम भारत में कोई और, उत्तर प्रदेश में, ये सिचुएशन चल रही थी। उसके बाद एंट्री होती है गुप्त साम्राज्य की, जो कि मौर्य साम्राज्य जैसे ही महान राजा थे जिनके, जिनके अंदर ये हिम्मत थी कि वो अखंड भारत का निर्माण कर सके, और आगे चलकर डेफिनेटली गुप्त साम्राज्य अखंड भारत का निर्माण कर देते हैं। और ये दूसरा ऐसा साम्राज्य रहता है मौर्य साम्राज्य के बाद जो कि अखंड भारत का निर्माण कर पाता है, यानी कि आसपास के सभी राज्यों को जीतकर अपने अंडर में ले लेता है। डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले तो जो गुप्त साम्राज्य, इसको गोल्डन एज बोला जाता है। गोल्डन एज इसको इसलिए ही बोला जाता है क्योंकि ये कला और संस्कृति की स्थापना इसने की थी एक तरीके से, यानी कि कला और जो संस्कृति में मतलब विस्तार आया, ठीक है, उत्पत्ति हुई कला की संस्कृति, नाच गाना और मतलब वाद्य यंत्र बजाना, वो यहीं से ही हुई थी एकदम। मतलब ये साम्राज्य कला संस्कृति का प्रिय था इस तरीके से, इसलिए इसको गोल्डन एज कहा जाता है। गुप्त साम्राज्य की स्थापना हो जाती है। इसमें मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूं। देखिए, गुप्त साम्राज्य के बारे में हमें कहां से पता चलता है, इसके सोर्सेज क्या है, इसके स्रोत क्या है। देखिए, गुप्त साम्राज्य के टाइम पर बहुत सारे स्तंभ बनाए गए, ठीक है, उनसे हमें पता चलता है, उनके ऊपर कुछ लिखा गया है संस्कृत भाषा में, उनके बारे में पता चलता है। बहुत सारे सिक्के पाए गए गुप्त साम्राज्य के काल के, राजस्थान में खुदाई हुई थी, 2000 सिक्के पाए गए। कुछ सिक्के तांबे के थे, चांदी के सिक्के, सोने के सिक्के पाए गए, उनके ऊपर लिखावट भी थी, उनके ऊपर कुछ चित्र भी बनाए गए थे, कुछ राजा के चित्र, चित्र बनाए गए थे, चंद्रगुप्त, सॉरी चंद्रगुप्त के चित्र बनाए गए थे, कुमारगुप्त के चित्र बनाए गए थे, उनकी वजह से हमें पता चलता है। और साथ ही जो विदेशी यात्री आए थे, जैसे कि फाहियान आया था चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम पर, उसने बताया, उसने किताब वगैरह लिखी, नालंदा यूनिवर्सिटी के अवशेष मिलते हैं, उससे पता चलता है। और हर्षवर्धन आएगा गुप्त साम्राज्य के बाद, उसके कुछ कवि थे, कालिदास जैसे कि गुप्त साम्राज्य का एक बहुत ही फेमस कवि था, हर्षवर्धन के टाइम पर एक आ, मतलब और भी जो कवि आएंगे उन्होंने लिखा था, किताबें लिखी उनसे हमें पता चलता है गुप्त साम्राज्य किस टाइप का हुआ होगा। तो देखिए वहां पर सबसे पहले तो कला संस्कृति का उद्गम इसको माना जाता है, जो आज गाना बजाना, संगीत, मनोरंजन का इसको माना जाता है, चित्र वगैरह बनाने, वो सबसे ज्यादा मतलब एक्शन में ये चीजें गुप्त साम्राज्य से ही आई। साथ ही गुप्त साम्राज्य का जो इकोनॉमिकल थॉट मैं आपको बता दूं, कृषि और पशुपालन सबसे ज्यादा वहां पर होता था और साथ ही व्यापार के ऊपर अपना जीवन वो व्यतीत करते थे, ठीक है। जहाज निर्माण का उद्योग, वहां पर जहाज निर्माण का उद्योग बहुत ही स्पीड से उसने पकड़ बना ली थी। जहाज निर्माण होने लग गए थे, पानी के जहाज, जिसके थ्रू वो व्यापार कर पाते थे एक देश से दूसरे देश तक। साथ ही वस्त्र उद्योग बहुत ज्यादा प्रगति पर था गुप्त साम्राज्य के टाइम पर। बनारस और मथुरा ये केंद्र थे जहां पर बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां टाइप लगाई गई, ठीक है, देसी तरीके से। साथ ही खरीद बिक्री का प्रचलन भी गुप्त साम्राज्य के काल से ही हुआ था। तो और साथ ही बहुत सारे मंदिर के अवशेष मिले, बहुत सारी मूर्तियों के अवशेष मिले, ठीक है, बहुत सारी स्मारकें मिली। अजंता एलोरा के अंदर जो चित्रकलाएं हैं उनसे चीजों का पता चला है गुप्त साम्राज्य के बारे में। तो देखिए मैं आपको मैप दिखाता हूं ये लेक्चर शुरू करने से पहले। ये मैप आपको अपने माइंड में बैठा लेना है, क्योंकि जो चीजें यहां पर मैं आपको समझाऊंगा वो आपके आगे तक काम आएंगी। देखिए ये गुप्त साम्राज्य के टाइम का यानी कि गुप्त काल का एक मैप है। स्टार्टिंग में जब गुप्त आए उन्होंने यहां तक राज्य अपना फैला लिया था। जब गुप्त साम्राज्य आए उन्होंने जो अपना राज्य बनाया वो उत्तर प्रदेश को बनाया, यानी कि यहां पर उत्तर प्रदेश में वो आए थे यहां पर, और यहां से ही उन्होंने अपने राज्य का फैलाव शुरू किया, यानी कि राज्य को जीतना इन्होंने शुरू किया। एक चीज, एक जगह का नाम याद रखिए, प्रयाग, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर प्रयागराज पड़ता है, इलाहाबाद के नाम से जिसे आप अब तक जानते थे, उसी जगह को उस टाइम पर प्रयाग कहा जाता है। प्रयाग इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहां पर तीन नदियों का संगम है, गंगा, यमुना और सरस्वती, तीन नदियों का यहां पर संगम है, इसलिए इसको प्रयाग कहा जाता है। इस जगह को याद रखिएगा, प्रयाग कहां पर बता रहा हूं, यहां पर पड़ता है, आगे काम आएगा। एक चीज है लिच्छवी, ठीक है, ये एक राजवंश था, राज्य आप इसे कह सकते हैं। लिच्छवी ये यहां पर वैशाली के पास पड़ता है, पटना में इस टाइम पे पड़ता था, पाटलिपुत्र के आसपास, वैशाली लिच्छवी, ठीक है, ये एक राज्य था। साथ ही एक वकाटा, याद रखिए वकाटा एक राज्य या फिर जगह इसको आप कह सकते हैं, जो कि यहां पर पड़ता था लगभग, ठीक है, कर्नाटक के आसपास वकाटा। और साथ ही एक शक, शक राजवंश थे, यानी कि बाहर से भारत में आए थे, अभी अभी मैंने आपको बताया था, गुजरात में उन्होंने अपनी स्थापना कर ली थी छोटे से राज्य की, शक यहां पर आके बसे थे। मथुरा गुजरात राज्य, सॉरी उत्तर प्रदेश के अंदर यहां पर पड़ता है। तो ये पांच चीजें आपको याद रखनी है। शक जो थे वो यहां पर थे गुजरात में, मथुरा यहां पर था, साथ ही वकाटा एक मतलब एक जंगली राज्य इसको कह सकते हैं, यानी कि जंगल से भरा हुआ एक ऐसा राज्य था वकाटा, ठीक है, दक्षिणी राज्य हम इसको कह सकते हैं। एक प्रयाग यहां पर जो इलाहाबाद के साइड में पड़ता था, लिच्छवी, वैशाली, पाटलिपुत्र, नालंदा। देखिए नालंदा भी इसको आपको याद रखना है, ठीक है, नालंदा एक जगह है, जिला पड़ता है बिहार के अंदर फिलहाल भी नालंदा। ये चार पांच चीजें याद रखिए, माइंड माइंड में इसको बैठा लीजिए या फिर नोट कर लीजिए, ठीक है। गर्मी बहुत ज्यादा है, पल्लव वगैरह आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, डिटेल से देख लीजिए। प्रयाग, पाटलिपुत्र, अयोध्या, मथुरा और बाकी यहां पर शक थे। अब चलते हैं डिटेल से, गुप्त साम्राज्य का उद्गम हुआ कैसे। जब कुषाण वंश शासक कर रहे थे, लगभग उनसे सौ वर्षों बाद अठहत्तर ईस्वी में कनिष्क गद्दी पर बैठा था, उसके लगभग सौ वर्ष बाद, उसके खत्म होने के बाद एक सामंत आया जिसका नाम था श्रीगुप्त, ठीक है, उसने ही गुप्त साम्राज्य की स्थापना की और इसको ही गुप्त साम्राज्य का फाउंडर या फिर संस्थापक माना जाता है श्रीगुप्त को। लेकिन एग्जाम वगैरह में अगर पूछ लिया जाए वो who is the real founder या फिर वास्तविक संस्थापक कौन था गुप्त साम्राज्य का, तो ज्यादातर एग्जाम में चंद्रगुप्त फर्स्ट लगाया जाता है। लेकिन जो पहला संस्थापक माना जाता है वो माना जाता है श्रीगुप्त को, और साम, गुप्त साम्राज्य का पहला शासक भी श्रीगुप्त को ही माना जाता है एक तरीके से, क्योंकि इसने स्थापना की थी, ये पहला सामंत था, सामंत था जो कि भारत में आया था। राजधानी इन्होंने अपनी क्या बनाई, कहां पर आई, उत्तर प्रदेश के अंदर इन्होंने अपने राजवंश की स्थापना की, ठीक है, इन्होंने अपना एम्पायर शुरू किया उत्तर प्रदेश के अंदर से। राजधानी इन्होंने प्रयाग बनाई, प्रयाग मैंने अभी अभी आपको मैप में दिखाया था प्रयाग, इसको इन्होंने अपनी राजधानी बना ली, ठीक है। साथ ही भाषा इनकी कौन सी थी, संस्कृत भाषा थी। जितने स्तंभ मिले प्रयाग के अंदर, इलाहाबाद के अंदर जितने भी स्तूप या फिर स्तंभ मिले उन पर संस्कृत भाषा में गुप्त साम्राज्य के बारे में काफी सारी लिखावट मिली है। क्लियर है? तो ये चीज आपको याद रखनी है, गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था, श्रीगुप्त। और एक और चीज का ध्यान रखना, गुप्त साम्राज्य की जो स्थापना हुई थी वो 275 ईस्वी में हुई थी, और जो श्रीगुप्त गद्दी पर बैठा हुआ था गुप्त साम्राज्य की, वो 275 ईस्वी से 280 ईस्वी तक गद्दी पर उसने राज किया। बात करते हैं थोड़े आगे की। श्रीगुप्त के बाद गद्दी पर बैठता है उसका पुत्र जिसका नाम था घटोत्कच गुप्त। 280 ईस्वी में वो गद्दी पर बैठता है और लगभग 319 ईस्वी तक वो गद्दी पर राज करता है। किसी भी बुक में या फिर काफी सारी जगह आपको ये नहीं बताया जाएगा कि श्रीगुप्त के बाद गद्दी पर घटोत्कच बैठता है। यही बोलते हैं सब कुछ कि श्रीगुप्त के बाद चंद्रगुप्त फर्स्ट गद्दी पर बैठता है। हालांकि हाँ, ये चीजें सब मानते हैं कि चंद्रगुप्त फर्स्ट को वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है गुप्त साम्राज्य का। वो इसलिए माना जाता है क्योंकि चीजों को काफी अच्छे से इंप्रूव की थी चंद्रगुप्त फर्स्ट ने, ठीक है। तो फ्रेंड्स, घटोत्कच श्रीगुप्त के बाद गद्दी पर बैठता है और अपनी राजधानी बनाता है कौशाम्बी। श्रीगुप्त गद्दी पर बैठ के राजधानी बनाता है प्रयाग। प्रयाग को हटाकर कौशाम्बी घटोत्कच अपनी राजधानी बना लेता है और लगभग ईस्ट मतलब पूर्वी उत्तर प्रदेश में ये अपना शासन करता है। तो इसने शासन किया था लगभग 280 से 319 तक। घटोत्कच नाम याद रखिएगा। इतना मतलब महान शासक नहीं साबित हुआ था घटोत्कच, अपना नॉर्मल सा ही था, अपना ठीक ठाक था, इतना मतलब बहुत सारे युद्ध नहीं लड़े थे, बहुत सारे अपने राज्य की सीमाओं का फैलाव नहीं कर पाया था, अपना उत्तर भारत में थोड़ा सा मतलब उत्तर प्रदेश के ईस्ट एरिया में राज करके चला गया था। उसके बाद घटोत्कच की मृत्यु हो जाती है। गद्दी पर कौन बैठता है? गुप्त साम्राज्य का तीसरा शासक चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त प्रथम के नाम से हिंदी में इसको बोला जाता है। 320 ईस्वी में गद्दी पर बैठता है और 350 ईस्वी तक ये राज करता है, यानी कि 30 साल तक के राज करता है। और गुप्त साम्राज्य के अंदर काफी सारी चित्रकलाएं बनवाता है, बहुत सारे मंदिरों का भी निर्माण करवा देता है। यानी कि जो इंप्रोवाइजेशन है, अपनी पर, प्रजा का ध्यान रखना, प्रजा की किस चीज की जरूरत है प्रजा को, उस चीज का ध्यान रखना चंद्रगुप्त प्रथम ने बहुत अच्छे से निभाया था। ठीक है, इसने महाराजा धीराज, ये गुप्त साम्राज्य का पहला ऐसा राजा था जिसने महाराजा धीराज, नोट करिए चीज, महाराजा धीराज की उपाधि हासिल कर ली थी। इसने क्या किया, जब ये गद्दी पर बैठा, इसने लिच्छवी वंश की, मैंने अभी अभी आपको बताया था लिच्छवी कहां पड़ता है, पाटलिपुत्र वैशाली के पास लिच्छवी एक वंश था, उस राजवंश की राजकुमारी जिसका नाम था कुमारी कुमार देवी, कुमारी कुमार देवी, लिच्छवी की, लिच्छवी राजवंश की एक राजकुमारी थी कुमारी कुमार देवी, उससे इसने विवाह कर लिया था। और साथ ही कौशाम्बी कौशल इसने जीत लिया था उस टाइम पर। इसने विवाह ही इसलिए किया था लिच्छवी की राजकुमारी से क्योंकि उस, उसी तरफ मतलब लिच्छवी की तरफ ही आपको पता है लिच्छवी इन्हीं के अंडर था, लिच्छवी के अंडर में वैशाली था। वैशाली और कौशल को जीतने के लिए इसने लिच्छवी की राजकुमारी से विवाह कर लिया था। चंद्रगुप्त प्रथम जब गद्दी पर बैठा, इसने एक रणनीति अपनाई थी। इसने सुना था मौर्य साम्राज्य के बारे में, चंद्रगुप्त फर्स्ट और चाणक्य के बारे में अच्छे से जानता था, तो इसने उन्हीं की रणनीति अपनाई थी कि जितने भी छोटे-छोटे राजवंश है उनकी राजकुमारियों से ये विवाह करता था, उनसे रिश्तेदारी बना लेता था और साथ ही उनकी मदद से उनके अंडर में जो राज्य आते थे या फिर उनके आसपास जितने भी राजवंश थे उनको जीत लेता था। तो ये रणनीति इसने अपनाई थी और इसने चंद्रगुप्त प्रथम ने अपनी सीमा का काफी अच्छे से फैलाव किया। जो आसपास के छोटे मोटे राजवंश थे उनके साथ इन्होंने युद्ध लड़ा और उनको हराया और जो वो सभी राज्य थे उनको अपने अधीन चंद्रगुप्त प्रथम ने कर लिया था। ठीक है, तो ये चंद्रगुप्त प्रथम का इतिहास रहता है गुप्त साम्राज्य के अंदर। बात करते हैं थोड़े से आगे की। अब चंद्रगुप्त प्रथम के टाइम पर एक कोइन थे, इन्हें इसने अपने कोइन चलाए, इस टाइप के ये इसने सिक्के बनवाए थे जिनके ऊपर राजा और रानी यानी कि जो शासक होता था और उसकी जो रानी होती थी उसके चित्र बनाना इसने शुरू कर दिए थे। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन से गुप्त साम्राज्य के शासक के टाइम पर ऐसे सिक्के जारी किए गए थे जिसमें उस शासक और उसकी शासिका यानी कि जो रानी होती थी उसके चित्र बनाए गए थे, तो वो चंद्रगुप्त प्रथम के टाइम पर सिक्के जारी किए गए थे। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त प्रथम के मृत्यु होने के बाद उसका पुत्र गद्दी पर बैठता है समुद्रगुप्त, जिसको नेपोलियन ऑफ इंडिया यानी कि भारत का नेपोलियन कहा गया था। क्यों कहा गया था? क्योंकि समुद्रगुप्त गुप्त साम्राज्य का इकलौता ऐसा राजा था जिसने सबसे ज्यादा युद्ध लड़े, जिसने सबसे ज्यादा राज्य जीते और जिसने अपने साम्राज्य की नींव को और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया, अपने साम्राज्य की सीमा को और भी ज्यादा फैलाया। यानी कि समुद्रगुप्त एक अखंड भारत का निर्माण करने में सफल साबित हुआ था, इसलिए इसको भी एक महान सम्राट के नाम से जाना गया है भारत के इतिहास में। और इसीलिए नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है, क्योंकि इसने इतने सारे युद्ध अभियान किए और इतने सारे युद्ध जीते, इसलिए इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है। एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि भारत का नेपोलियन कौन से शासक को कहा जाता है, तो याद रखिएगा समुद्रगुप्त को कहा जाता है। गुप्त साम्राज्य के बारे में एक और बात आप ध्यान से सुन लीजिए। गुप्त साम्राज्य एक ऐसा साम्राज्य था जो कि इतिहास में जितने भी साम्राज्य रहे हैं गुप्त साम्राज्य से पहले, इनकी नीति बिल्कुल अलग चली। यहां पर क्या होता था, कोई भी राजा गद्दी पर अगर बैठा है, मान लीजिए श्रीगुप्त ही बैठा है, तो ये इनके जो पुत्र होते थे गद्दी पर बैठते थे, लेकिन ये कभी भी अपने पिता की हत्या कर कर गद्दी नहीं हत्याते थे। ऐसा कोई से भी गुप्त साम्राज्य के राजा ने नहीं किया। जबकि आपने देखा होगा मगध की गद्दी पर जब हर्यंक वंश का राजा है, सबसे पहले बिंबिसार जब गद्दी पर बैठा, बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र ने करके गद्दी हत्या ली थी, अजातशत्रु उसकी हत्या करके उसके पुत्र उदयन ने गद्दी हत्या ली थी। लेकिन गुप्त साम्राज्य में ऐसा नहीं था, किसी ने भी अपने पिता की हत्या कर कर गद्दी नहीं हत्याई थी। जैसा उनके पिता कहते थे ऐसा वो काम करते थे। उनके पिता की जब मृत्यु हो जाती थी, उनमें से जिस जो भी पुत्र लायक होता था उसको गद्दी मिल जाती थी। तो ऐसा यहां पर नीति चली थी। अब चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त फर्स्ट के बाद समुद्रगुप्त गद्दी पर बैठ जाते हैं। लगभग 335 ईस्वी में ये गद्दी पर बैठता है और 375 तक ये राज करता है। बहुत लंबा टाइम इसने राज किया था गद्दी पर, यानी कि गुप्त साम्राज्य की गद्दी पर। और समुद्रगुप्त एक और चीज के लिए जाना जाता है, ये एक संगीतज्ञ था, साथ ही एक बहुत ही अच्छा कवि था। नोट करिएगा ये चीज, गुप्त साम्राज्य का एक लौता ऐसा राजा था जो कि एक बहुत बढ़िया संगीतज्ञ, यानी कि संगीत से प्रेम करने वाला, ठीक है, और साथ ही एक आ, क्या बोला मैंने, कवि भी था बहुत ही अच्छा। और इसके टाइम के जो सिक्के मिले हैं खुदाई के बाद, उनके ऊपर इसकी तस्वीर मिले है, इसका चित्र मिला है जहां पर समुद्रगुप्त एक वीणा बजाते हुए बैठा है। ये देखिए इस टाइप के एक कोइन मिले हैं जहां पर समुद्रगुप्त हाथ में वीणा लेके बैठा है, जो कि आप तस्वीर भी देख रहे होंगे। अब बात कर लेते हैं इसके युद्ध के बारे में। अब इसने अखंड भारत का निर्माण कर दिया था। कैसे? उत्तर भारत में तो ये राज कर ही रहे थे, उत्तर भारत के नौ राज्यों को इसने जीतकर अपने में मिला लिया था, यानी कि जितना भी पाटलिपुत्र वाला एरिया था, ठीक है, जितना काम्बोज वाला एरिया था जो कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, यानी कि पूरा उत्तर भारत इसने जीत लिया था, उसके नौ राज्यों को अपने अंदर मिला लिया था, यानी कि यहां से इसकी सीमा का फैलाव होना शुरू हो गया था। उसके बाद बड़ा काम इसने क्या किया, आटाविक जंगली राज्य, अभी अभी मैंने आपको एक मैप में बताया था कि ये पड़ता है आटाविक दक्षिण भारत के अंदर, लगभग कर्नाटक के अंदर, जो मैंने आपको बताया था कि एक जंगली राज्य है। तो अटाविक राज्य इसने जीत लिया था, हासिल कर ली थी उसके ऊपर इसने जीत, तो वो भी अटाविक राज्य भी इसके अधीन हो गया था, यानी कि दक्षिणी की तरफ ये बढ़ने लग गया था समुद्रगुप्त। उसके बाद दक्षिणी भारत के बारह राज्य जीतकर अपने अधीन किए। दक्षिणी राज्य पहला ऐसा राजा हुआ था गुप्त साम्राज्य का जिसने दक्षिणी एरिया जीत लिया था। तो दक्षिणी भारत के बारह राज्य इसने जीते, लेकिन इसने वो छीने नहीं, अपना राज उनके ऊपर नहीं किया। इसने क्या किया, उनको अपने अधीन कर लिया और इसने करद राज्य बनाया, यानी कि दक्षिणी भारत के जो बारह राज्य जीते उनको इसने करद राज्य बनाया। करद राज्य का मतलब क्या है? कर देने वाला। नोट करिए, करद राज्य का मतलब है कर देने वाला, यानी कि जिनके वो राज्य थे उन राजाओं के अंडर ही इसने वो राज्य छोड़ दिए और ये बोला कि अगर तुम्हें ये राज्य चलाना है, यहां पर राज करना है, तुम राज कर सकते हो, लेकिन तुम्हें कर देना पड़ेगा। तो दक्षिणी के बारह ऐसे राज्य थे जो इसने जीते थे, लेकिन वो समुद्रगुप्त को कर देते थे, ठीक है, वो सभी करद राज्य हो गए थे समुद्रगुप्त। नोट कर लीजिएगा, ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो समुद्रगुप्त एक काफी प्रतापी और काफी बढ़िया राजा रहा था जिसने बहुत सारे युद्ध जीते और युद्ध जीतने की वजह से ही इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा गया। अब एक चीज जो मैं आपको बताऊंगा, बहुत सारे, बहुत कम लेक्चरर आपको बताएंगे, बहुत कम बुक में ये चीज नोट होगी और इंटरनेट के ऊपर भी आपको ये चीज कम जगह ही मिलेगी, विकिपीडिया पे मिल जाएगी आपको। अब देखिए, जो समुद्रगुप्त था जिसने 335 से लेकर 375 ईस्वी तक गद्दी पर राज किया, इसके दो पुत्र थे, जिसमें से एक का नाम रामगुप्त था, दूसरे का नाम चंद्रगुप्त सेकंड, यानी कि विक्रमादित्य के नाम से भी इसको हिस्ट्री में जाना जाता है। अब जो रामगुप्त था ये समुद्रगुप्त का बड़ा पुत्र था और बड़ा पुत्र होने के कारण समुद्रगुप्त की मृत्यु के बाद इसको गद्दी मिली, यानी कि ये गद्दी पर बैठ गया और ये शासक बन गया। लेकिन यार रामगुप्त गद्दी पर ज्यादा देर तक नहीं टिक पाया, ज्यादा दिन तक ये शासक नहीं कर पाया, क्योंकि ये बहुत ही डरपोक था, यानी कि एकदम कायर शासक साबित हुआ था। और इसके राज्य के जितने भी विद्वान थे, यानी कि जितने भी कवि थे, मंत्री थे, सब इसके खिलाफ थे, कोई भी इसको पसंद नहीं करता था क्योंकि ये भयंकर कायर था। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में एक मैप दिखाया था जिसमें मैंने आपको दिखाया था कि गुजरात में उस टाइम पर शक थे, साथ ही मालवा में भी शक राज कर रहे थे। तो जब रामगुप्त गद्दी पर बैठा था गुप्त साम्राज्य की, उसी टाइम पर शकों ने गुप्त साम्राज्य के ऊपर आक्रमण कर दिया। और भाई गुप्त रामगुप्त गद्दी पर बैठा था, ये तो भयंकर कायर था, बहुत डरपोक था, इसने तो तुरंत हथियार डाल दिए कि भाई मेरे बस का बात नहीं है तुमसे युद्ध करने की, तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए। और इसने शकों के साथ संधि कर ली और संधि में इसने, इसकी एक पत्नी थी जिसका नाम ध्रुवा देवी था, जिसको ध्रुवास्मिनी सॉरी ध्रुवासुमिनी के नाम से भी जाना जाता था, इसने शकों के हवाले कर दिया। उस टाइम पर शक का जो कोई राजा होगा उसके हवाले इसने संधि के रूप में वो कर दी अपनी पत्नी।
ठीक है, अब जो इसका छोटा भाई था चंद्रगुप्त द्वितीय, उसको ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई कि यार ऐसे तो बिल्कुल भी बात नहीं बनेगी, ये सम्राट बन के बैठ गया, बड़ा होने के कारण इसमें दिमाग बिल्कुल भी नहीं है और ये इतना डरपोक है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने क्या किया, ये ध्रुवा देवी के रूप में शकों के दरबार में गया, यानी कि शकों के पास गया, ठीक है, भेष बदलकर, और जो ध्रुवा देवी उनके कब्जे में थी उसको छुड़ाने में ये सफल रहा शकों के हाथ से। और जैसे ही ये ध्रुवा देवी को छुड़ा के लाया, एक तरीके से ध्रुवा देवी इसकी भाभी लगती थी क्योंकि इसके बड़े भाई की पत्नी थी, ठीक है, तो इसने रामगुप्त जो गद्दी पर बैठा था उसकी हत्या कर दी। हत्या इसको करनी पड़ी। हालांकि गुप्त साम्राज्य में ऐसा बिल्कुल भी चलता नहीं आ रहा था कि कोई अपने भाई की हत्या कर, कर गद्दी पर गद्दी हत्या आ रहा है या फिर कोई अपने पिता की हत्या करके गद्दी हत्या आ रहा है, लेकिन चंद्रगुप्त द्वितीय को ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि रामगुप्त एकदम बेकार था, ये एकदम कायर था, एकदम डरपोक था। इसने इसकी हत्या की और चंद्रगुप्त द्वितीय ने गद्दी हत्या ली। और जो ध्रुवा देवी थी रामगुप्त की पत्नी, जिसको शक के हवाले कर दिया था रामगुप्त ने और जिसको चंद्रगुप्त द्वितीय लेकर आया था, उसने ध्रुवा देवी से विवाह कर लिया, ठीक है। तो ये गद्दी पर बैठ गया, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से इसको जाना जाता है। 374 ईस्वी में गद्दी पर बैठा और 414 ईस्वी तक इसने गद्दी के ऊपर राज किया। इसने भी यार कुमार समुद्रगुप्त की तरह काफी अपनी सीमाओं का फैलाव किया, बहुत सारे राजवंश थे उनको हराया, बहुत सारे राज्यों को अपने अधीन किया, अपने अंदर इसने मिला लिया। जैसे ही ये गद्दी पर बैठा इसने अपनी राजधानी बनाई उज्जैन, ठीक है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने गुप्त साम्राज्य की राजधानी बनाई उज्जैन, ठीक है। अब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को देवगुप्त देवराज से भी जाना जाता है क्योंकि इसने भी काफी सारी उपाधियां हासिल की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने सबसे बड़ा काम किया था कि इसने अपने शासनकाल में चांदी के सिक्के जारी करवाए थे। तो एग्जाम में एग्जैक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि गुप्त साम्राज्य के अंदर कौन से शासक ने चांदी के सिक्के सबसे पहले शुरू किए, तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य इसका नाम हो जाएगा। साथ ही चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के राज्य में नौ रत्न हुआ करते थे, यानी कि नौ विद्वान इसके राज्य में ऐसे थे जो कि इसको सलाह वगैरह देते थे, जिसमें से कवि कालिदास से अमर सिंह, वेताल भट्ट, धरकर, अक्षपनक, वरुचि, साथी शंकु, धन्वंतरी, वारमवीर, ये इसके नौ नवरत्न थे। तो एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है कि कौन से गुप्त शासक के नौ रत्न होते थे, जिसको नौ राज भी बोला जाता है, जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या फिर देवगुप्त देवराज इसका नाम था। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है कि कौन सा चीनी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, या फिर फाहियान एक जो चीनी यात्री भारत आया था वो कौन से शासक के शासनकाल में आया था, तो इसका आंसर हो जाएगा फाहियान।
जब चंद्रगुप्त विक्रमादित्य गद्दी पर बैठा तो चीनी यात्री आया फाहियान, जो कि 399 में आया और 414 एडी तक भारत के अंदर, यानी कि 414 ईस्वी तक भारत के अंदर रहा। और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी एक ऐसा शासक था जिसके शासनकाल में ही संस्कृति और कला में काफी उत्पत्ति हुई, यानी कि काफी विस्तार आया, ठीक है, काफी बढ़ावा मिला कल्चर को, और साथ ही संगीत वगैरह जो होते हैं इनको काफी ज्यादा बढ़ावा मिला चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम पर ही। इसके बाद गद्दी पर बैठता है गुप्त साम्राज्य की महाराजा धीराज कुमार गुप्त। इसको महाराजा धीराज की उपाधि मिली हुई थी। कुमार गुप्त बैठता है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बाद। ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का पुत्र था जो कि गद्दी पर बैठता है। उसके बाद चौदह सौ चौदह से ले, चार सौ चौदह से लेकर चार सौ चौवन ईस्वी तक ये राज करता है गद्दी के ऊपर। और इससे रिलेटेड काफी सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ये भी काफी महान राजा रहा, काफी शक्तिशाली राजा माना जाता है गुप्त साम्राज्य का। इसने सबसे बड़ा काम तो ये किया था, तांबे के सिक्के इसने सबसे पहले जारी कर दिए थे अपने टाइम पर, ठीक है। और कुमार गुप्त ने अपने टाइम पर जो सिक्के बनवाए थे इसने, उसके ऊपर शिव और पार्वती का चित्र अंकित करवाया था एज अ पति पत्नी, मतलब पति पत्नी के रूप में उन दोनों का चित्र इसने अंकित करवाया था उन तांबे के सिक्कों के ऊपर। तो ये फैक्ट बन जाता है, इसको याद रखिएगा। अब देखिए गुप्त साम्राज्य पर जो सबसे पहले आक्रमण किया था हुणों ने। हुणों एक विदेशी कबीला था जो कि मध्य एशिया से आया था। ये हुणों एक ऐसा कबीला था मतलब जो कि संसाधन की खोज करता रहता था, राजवंशों के ऊपर आक्रमण करता था, धन की लूटपाट करता था, राज्यों को लूटता था। तो हुणों कबीला चला हुआ था, पीछे से कहीं से आ रहा था और दो भागों में बट गया था। तो एक भाग की नजर पड़ जाती कि भारत के ऊपर यार एक बहुत बड़ा राजवंश राज कर रहा है जो कि है गुप्त साम्राज्य, कि अगर हम उसके ऊपर आक्रमण करें, क्योंकि काफी बड़ा कबीला था तो काफी ज्यादा धन हमें मिल सकता है और बढ़िया रहने की जगह मिल जाएगी और भारत के ऊपर हम राज करेंगे। तो क्वेश्चन बन जाएगा जो हुणों कबीला था इसने सबसे पहले भारत के ऊपर किसके शासनकाल में आक्रमण किया, तो कुमार गुप्त के टाइम पर हुणों ने आक्रमण कर दिया था भारत के ऊपर, जो कि एक कबीला था। ये देखिए ये आक्रमण की तस्वीर है, ठीक है। तो उस टाइम पर जो हुणों का सरदार था, कबीले का सरदार था या फिर उनका जो शासक था वो तोमरन था। तोमरन के नेतृत्व में ये आक्रमण किया गया, लेकिन कुमार गुप्त ने इनको हरा दिया, पराजित कर दिया और ये वापस लौटने पर इनको मजबूर कर दिया। ये फिर वापस लौट गए, यानी कि हुणों पीछे हट गए थे। तो ये कुमार गुप्त से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कुमार गुप्त ने ही बिहार के अंदर नालंदा जिले के अंदर नालंदा यूनिवर्सिटी का निर्माण करवाया था, जिसको बाद में मध्यकालीन भारत के एक बख्तियार खिलजी ने जलाकर राख करवा दिया था। वो आगे की हिस्ट्री है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा जब हम मिडाइवल इंडिया पढ़ेंगे, ठीक है। बख्तियार खिलजी ने इसका नष्ट करवा दिया था। अगर नालंदा यूनिवर्सिटी आज होती तो ये विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी होती। सबसे उस टाइम पर भी दुनिया की पहली और सबसे बड़ी निवास यूनिवर्सिटी थी। यहाँ पर विदेश से लोग आते थे शिक्षा ग्रहण करने और यूनिवर्सिटी के अंदर ही रहते थे। लेकिन ये यूनिवर्सिटी को खत्म कर दिया गया था मध्यकालीन भारत में बख्तियार खिलजी के द्वारा और ये यूनिवर्सिटी नष्ट हो गई थी। तो इस यूनिवर्सिटी का निर्माण किसने करवाया था? कुमार गुप्त ने करवाया था। याद रखिएगा 414 से लेकर चार सौ चौवन तक उसने गद्दी के ऊपर राज कर किया था। तो ये क्वेश्चन बहुत बनता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी का निर्माण किसने करवाया? कुमार गुप्त ने करवाया। उसके बाद आ जाता है कुमार गुप्त के बाद स्कंद गुप्त। स्कंद गुप्त गुप्त साम्राज्य का आखिरी शक्तिशाली शासक था। मैं आखिरी शासक नहीं बोल रहा हूं, आखिरी शक्तिशाली, यानी कि आखिरी शक्तिशाली था मतलब जिसने युद्ध वगैरह जीते, जिसमें थोड़ी ताकत थी युद्ध वगैरह जीतने की, जो कि 455 ईस्वी में गद्दी पर बैठा, चार सौ सड़सठ ईस्वी तक इसने गद्दी के ऊपर राज किया। और इसी के टाइम पर हुणों ने दोबारा से भारत के ऊपर भयंकर आक्रमण कर दिया। कुमारगुप्त ने उनको हराकर वापस भेज दिया था, लेकिन हुणों फिर से आए और भारत के ऊपर इस बार और भयंकर आक्रमण कर दिया। लेकिन स्कंदगुप्त भी काफी शक्तिशाली राजा था, तो इसने इस तरीके से इनको पराजित किया, इस तरीके से इनको भगाया कि हुणों लगभग 50 साल तक भारत वापस लौट के नहीं आए। ठीक है, स्कंदगुप्त ने इसको फिर से भगा दिया था पीछे। अब हिस्ट्री की अलग-अलग बुक में आपको अलग-अलग चीजें मिलेंगी। कई बुक में ये मिलेगी कि हुणों ने जब भारत के ऊपर आक्रमण किया था सबसे पहला वो स्कंदगुप्त के टाइम पर किया था, लेकिन सच ये है कि कुमारगुप्त के टाइम पर ही उन्होंने आक्रमण कर दिया था। कुमारगुप्त ने इनको वापस भगा दिया था, फिर से स्कंदगुप्त के टाइम पर उन्होंने एक बड़ा आक्रमण किया, जिसके बाद स्कंदगुप्त ने इनको पच-, ऐसा हराया कि 50 साल तक तो भारत वापस लौटकर नहीं आए। ठीक है, इतना बड़ा खून खराबा इसने यहां पर कर दिया था। ठीक है, तो स्कंदगुप्त आखिरी शक्तिशाली शासक था गुप्त साम्राज्य का। अब देखिए फ्रेंड्स, स्कंदगुप्त के बाद बहुत सारे गुप्त साम्राज्य के शासक आए, लेकिन कोई भी इतना शक्तिशाली नहीं था, कोई भी ज्यादा देर तक गद्दी पर नहीं टिक पाया। एक बुधगुप्त आया, चंद्रगुप्त तृतीय भी आया, कुमारगुप्त द्वितीय भी आया, कुमारगुप्त तृतीय भी आया, बहुत सारे आए, एक विष्णुगुप्त भी आया। अब ज्यादातर जो इतिहासकार से पता चलता है या फिर जितने भी ज्यादा सोर्सेज हैं वो यही बताते हैं जो गुप्त साम्राज्य का आखिरी शासक था वो विष्णुगुप्त था। ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन बनते हैं कि गुप्त साम्राज्य का आखिरी शासक कौन था, तो इसका आंसर मोस्टली 99% यही लगाया जाता है कि विष्णुगुप्त गुप्त साम्राज्य का आखिरी शासक था। लेकिन अब तक भी ये एक्सेप्शन बना हुआ है, अब तक भी ये अपवाद है, क्लियरली कोई भी नहीं अभी बता पाया है कि गुप्त साम्राज्य का आखिरी शासक था कौन। लेकिन फिलहाल विष्णुगुप्त को ही बताया जाता है कि ये आखिरी शासक था जो कि 540 से 550 ईस्वी तक गद्दी पर जिसने राज किया, और इसके बाद गुप्त साम्राज्य का पतन हो गया, गुप्त साम्राज्य खत्म हो जाता है, नष्ट हो जाता है, एकदम बिल्कुल खत्म हो जाता है। और जो विष्णुगुप्त आखिरी शासक था, इससे पहले कुमार गुप्त थर्ड, कुमार गुप्त तृतीय गद्दी पर बैठा था, उसके बाद ही विष्णुगुप्त आता है 540 से 550 ईस्वी में, और इसको ही आखिरी शासक बताया गया है हिस्ट्री के स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग सोर्सेज के अकॉर्डिंग। बाकी आप बुक चेक करके देख लीजिएगा, विकीपीडिया गूगल पे के ऊपर सर्च कर लीजिएगा, जितनी डिटेल्स मुझे एग्जैक्ट मिली है वो मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये पूरा फंडा हुआ था। अब सवाल उठता है कि यार गुप्त साम्राज्य खत्म हुआ कैसे? ज्यादातर बताया जाता है कि हुणों ने गुप्त साम्राज्य के ऊपर इतने भयंकर आक्रमण किए थे। एक तो कुमार गुप्त के टाइम पर कर दिया था, उस आक्रमण में भले ही हुणों पराजित रहे हो, लेकिन उन्होंने काफी नुकसान पहुंचाया था गुप्त साम्राज्य को, लूटपाट कर ले गए थे। उसके बाद दोबारा से स्कंदगुप्त के टाइम पर जब हुणों आक्रमण करते हैं, काफी खून खराबा हो गया था, काफी प्रजा को नुकसान हुआ था, प्रजा भी काफी मारी गई थी बेकसूर, और बहुत सारे सैनिक गुप्त साम्राज्य की मारे गए थे। लेकिन हालांकि हुणों को भगा दिया गया था हरा के स्कंदगुप्त ने 50 साल के लिए, लेकिन भयंकर लूटपाट फिर से इन्होंने कर दी थी हुणों ने, क्योंकि इनका काम ही यही था, जो भी राज्य दिखता उसके ऊपर लूटपाट करते, धन की सोना चांदी लूट लेते थे, जिसकी वजह से बार बार आक्रमण की वजह से हुणों 50 साल तक चले गए, लेकिन फिर से इन्होंने तीसरी बार आक्रमण किया था और इस बार बहुत भयंकर आक्रमण किया था। शायद बौद्धगुप्त यानी कि किसी गुप्त साम्राज्य राजा उस टाइम पर गद्दी पर बैठा था, और स्कंदगुप्त के बाद कोई भी ऐसा शासक नहीं हुआ था गुप्त साम्राज्य का कि वो शक्तिशाली हो, कि किसी आक्रमण को रोक सके, उनको हरा सके, जिसकी वजह से उन्होंने आक्रमण किया और लूटपाट की और बहुत ज्यादा हानि हुई, और जो उनकी आर्थिक कंडीशन थी वो बहुत बुरी तरीके से बिगड़ गई थी, जिसकी वजह से धीरे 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 गुप्त साम्राज्य खत्म होता चला गया। धीरे धीरे अलग अलग छोटे छोटे फिर से राज्य बनने स्टार्ट हो गए। मौर्य साम्राज्य के बाद मौर्य साम्राज्य ने अखंड भारत का निर्माण किया, मौर्य साम्राज्य खत्म हुआ, छोटे छोटे राज्य बनने लगे। गुप्त साम्राज्य आया, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमार गुप्त, साथ ही समुद्रगुप्त ने फिर से अखंड भारत का निर्माण कर दिया, पूरे भारत के ऊपर गुप्त साम्राज्य की स्थापना हो गई। लेकिन स्कंदगुप्त के बाद जब बार बार आक्रमण होने लग गए, उन्होंने आक्रमण किया और भी बाहरी आक्रमण होने लग गए, फिर से भारत अलग अलग टुकड़ों में टूटने लग गया और गुप्त साम्राज्य का खत्म होने का कारण यही बताया जाता है कि भारत के अंदर से फिर से फूट पड़ने लग जाती है, क्योंकि कोई भी शक्तिशाली शासक नहीं बचा था गुप्त साम्राज्य के अंदर, और फिर से राज्य बनने लग जाते हैं, जिसमें चेर वंश, चोल वंश, ये हम आगे पढ़ेंगे, वर्धन वंश आएगा, पुष्यभूति वंश आएगा, ये बनने स्टार्ट हो जाते हैं और गुप्त साम्राज्य खत्म हो जाता है। और गुप्त साम्राज्य के जो आखिरी शासक था विष्णुगुप्त के टाइम के ये सिक्के मिलते हैं, गूगल के ऊपर आप सर्च करोगे तो विष्णुगुप्त के टाइम के ये सिक्के उसने जारी करवाए थे, जिसके ऊपर लक्ष्मी और विष्णु को, विष्णुगुप्त के टाइप के थे ना, टाइम के थे, लक्ष्मी और विष्णु को एज अ पति पत्नी के रूप में दर्शाया गया है, यानी कि उनका चित्र बनाया हुआ है। ये इस टाइप के सिक्के उस टाइम के मिले थे, जिससे पता चलता है कि आखिरी शासक विष्णुगुप्त था और क्या-क्या हुआ होगा। अब जैसे ही पतन हो जाता है गुप्त साम्राज्य का। उसके बाद भारत के ऊपर शासन आ जाता है पुष्यभूति वंश या फिर वर्धन वंश, जिसका सबसे ज्यादा, सबसे सर्वश्रेष्ठ और महासम्राट जिसको हम बोल सकते हैं वो था हर्षवर्धन। ठीक है, हर्षवर्धन गद्दी पर बैठ जाता है लगभग छह सौ छियासी के छह सौ छह के आसपास। बाकी डिटेल में आपको आगे कवर कराऊंगा। आज के इस लेक्चर में यहीं छोड़ते हैं, क्योंकि काफी सारे लोग की शिकायत आती है कि भैया आप ज्यादा बड़ा पोर्शन कवर करा देते हैं, हमें बुक से पढ़ना होता है, सेल्फ स्टडी भी करनी होती है, तो चीजें कवर नहीं हो पाती, तो इसलिए छोटा पोर्शन ज्यादा डिटेल से कवर करिए। तो मैंने आज गुप्त साम्राज्य कवर किया, गुप्त साम्राज्य कैसे बना, कैसे वो खत्म हुआ, क्या उसकी इकोनॉमिकल कंडीशन थी, किसने किससे विवाह, किसको क्या मारा, सब कुछ मैंने आपको डिटेल से बता दिया। और गुप्त साम्राज्य खत्म होने के बाद पुष्यभूति या फिर जिसको वर्धन वंश के नाम से जाना जाता है, पुष्यभूति वंश भी उसे ही कहा जाता है और वर्धन वंश भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है आगे ही मैं आपको बताऊंगा। और जिसका सर्वश्रेष्ठ राजा हर्षवर्धन गद्दी पर बैठा, जो कि बहुत बड़ा राजा था और जिसने दोबारा से कोशिश की अखंड भारत को लेकर आने की कि मैं भी एक अखंड भारत का निर्माण करूं, कि पूरे भारत के ऊपर मेरा ही राज हो राज हो। वैसे तो हर राजा जो भी गद्दी पर बैठता है वो यही सोचता है कि मैं अखंड भारत का निर्माण कर सकूं, पूरे भारत के ऊपर मेरा ही राज हो, लेकिन बहुत कम राजा थे जो ऐसा कर पाए। अब आगे चलकर जो अखंड भारत का निर्माण होगा वो मध्यकालीन भारत के इतिहास में ही होगा, जहां पर मुगल अशोक, सॉरी मुगल नहीं, हाँ मतलब मुगल अकबर अखंड भारत का निर्माण फिर से कर देता है, क्योंकि अकबर द ग्रेट इसलिए उसको बोला जाता है। तो वो तो हम आगे पढ़ेंगे। तो एक और लेक्चर है, इसके बाद इस लेक्चर में हम पूरा प्राचीन भारत के इतिहास कवर कर लेंगे डिटेल से। अब आगे हम जो पढ़ेंगे वर्धन वंश पढ़ेंगे और दक्षिणी भारत में जो राजवंश आ जाते हैं थोड़े से स्ट्रोंग होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, उन्होंने जो बड़े बड़े मंदिर बनवाए जो कि आज तक एग्जिस्ट कर रहे हैं इंडिया के अंदर, उनके बारे में डिटेल से कवर करेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज यहीं पर छोड़ देते हैं। ये आप देख रहे हैं ये वर्धन वंश यहां तक शासक कर लेगा आके, जो कि हम आगे देखेंगे। देखिए क्या कंडीशन हुई होगी, पूरे भारत के ऊपर गुप्त साम्राज्य आ जाता है, गुप्त साम्राज्य का पतन होने के बाद फिर से इतना सही रह जाता है, वर्धन वंश फिर यहां पर आ जाता है। तो ये सिचुएशन ऐसे चल रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, आई होप आपको लेक्चर पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, क्योंकि गर्मी इतनी ज्यादा है, 40 डिग्री सेल्सियस से आप आइडिया लगा सकते हो क्या हो सकता है। बिल्कुल भी पंखा नहीं है, मतलब फैन बंद करना पड़ता है जिस वीडियो शूट करते टाइम पर, और हालत आप देख ही रहे हो क्या हो रखी है। तो चलिए यार, सब कुछ इतना आसान नहीं होता जितना आपको लग जाता है। आप वीडियो देखते हो, आगे चलते हो लाइक डिसलाइक करके। तो वीडियो पसंद आए हो लाइक करिएगा, दोस्तों के शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों को बताइए कि the current affair show every Sunday way to success के ऊपर आता है, jeet ki udaan सीरीज जिसमें हम पूरे जनरल अवेयरनेस को डिटेल से कवर करेंगे वो भी Way to Success के ऊपर आता है। और बाकी की गाइडेंस वगैरह, स्ट्रेटजी, प्रिपरेशन कैसे करें, टाइम टेबल, वैकेंसी अपडेट, सब कुछ आपको Way to Success के ऊपर मिलता है। और साथ सबसे बेस्ट टाइटल बुक के Way to Success के हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद। लाइक हो जानी चाहिए वीडियो।